हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है Cooking with Amrita में। आज मैं शेयर कर रही हूँ Uttar Pradesh की ट्रेडिशनल मटर के nimona की रेसिपी। यह winter special recipe है क्योंकि विंटर्स में fresh matar हर जगह मिलते हैं। यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। मटर का nimona बनाने के लिए मैंने एक कप fresh matar को मिक्सी के जार में डाल के दरदरा पीस लिया है। इसे बिल्कुल महीन नहीं पीसना है। मटर को पीसते समय इसमें एक इंच अदरक का टुकड़ा चॉप करके दो हरी मिर्च मिर्च अपने स्वाद के अनुसार लें, पंद्रह सोलह लहसुन की कलियाँ और तीन से चार बड़े चम्मच हरा धनिया। धनिया का टेस्ट मटर के nimona में बहुत अच्छा आता है। अब सबको मिक्सी के जार में पीस लेते हैं और इसको साइड कर देते हैं। अभी एक लोहे की कढ़ाई को गैस पे गर्म होने रखा है और कढ़ाई के गर्म होने पे इसमें दो बड़े चम्मच सरसों का तेल डाल दिया। तेल के गर्म होने पे इसमें दो मीडियम साइज़ के आलू को छीलकर अच्छे से धोकर और क्यूब शेप में काट कर डाला है। आलू को बीच बीच में चलाते हुए गोल्डन कलर के होने तक सेकना है। जब आलू गोल्डन कलर के हो जाएं तब इसमें पिसे हुए मटर, अदरक, लहसुन, मिर्च और धनिया के पेस्ट को डाल देंगे। गैस का फ्लेम मैंने शुरू से मीडियम ही रखा है। अभी मटर को आलू के साथ ही भून लेंगे। मटर को बहुत अच्छे से भूनना है क्योंकि यदि मटर में कच्चापन रह गया तो nimona का टेस्ट अच्छा नहीं लगेगा। मटर को बीच बीच में चलाते रहना है ताकि ये सब तरफ से अच्छी तरह से भुन जाए। मटर को भूनते भूनते इसमें आपको लाइट ब्राउन कलर के स्पॉट्स दिखने लगेंगे। इसके बाद मटर को पाँच छः मिनट और भून लें और मटर भून के तैयार हो जाता है। मटर का nimona अच्छा बने इसके लिए बहुत ज़रूरी है कि मटर अच्छे से भुने हुए रहें। अब भुने हुए मटर और आलू को एक प्लेट में निकाल लेते हैं और उसी कढ़ाई में आगे का प्रोसेस स्टार्ट करते हैं। कढ़ाई अभी गर्मी है, इसमें एक बड़ा चम्मच सरसों का तेल डाल दिया और तेल के गर्म होने पे एक पिंच हींग, आधी छोटी चम्मच जीरा डाला। जीरा के लाइट ब्राउन कलर के होने के बाद इसमें एक मीडियम साइज़ का प्याज फाइन चॉप किया हुआ डाल दिया है। गैस का फ्लेम मीडियम है, प्याज को लाइट गोल्डन कलर के होने तक भूनना है। प्याज लाइट गोल्डन कलर के हो गए हैं। अब कढ़ाई में एक बड़े साइज़ का टमाटर फाइन चॉप करके डाल दिया है। अभी प्याज और टमाटर को एक मिनट भूनते हैं। अब इसमें आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर, एक चौथाई छोटी चम्मच चिली फ्लेक्स या लाल मिर्च का पाउडर और एक छोटा चम्मच नमक डाला है। नमक आप अपने स्वाद के अनुसार ले लें। अब सभी मसालों को टमाटर और प्याज के साथ अच्छे से मिक्स करते हैं और इसमें आधा कप साबुत हरे मटर डाल दिए हैं। मटर को मैंने पीसा नहीं है। टोटल मैंने 200 ग्राम मटर लिया था, जिसमें से एक कप को पीस के डाला है और बचे हुए आधे कप को बिना पिसा हुआ यूज़ किया है। अब मटर को इन मसालों के साथ तब तक भूनेंगे जब तक कि साइड से ऑयल रिलीज़ ना हो जाए।
मसालों से ऑयल रिलीज़ हो गया है तो अब इसमें भुने हुए आलू और मटर को डाल देंगे और आलू और मटर को मसालों के साथ अच्छे से मिक्स करते हैं। चार से पाँच मिनट आलू और मटर को मसालों के साथ भूनेंगे। इधर तब तक मैंने पतीले में दो गिलास पानी गर्म होने रख दिया है, जिसको ग्रेवी के लिए यूज करेंगे। आलू और मटर को भूनते हुए पाँच मिनट हो गए। कढ़ाई में पतीले वाला दो गिलास गर्म पानी डाल देंगे। पानी डालने के बाद मैंने गैस का फ्लेम फुल कर दिया है और पानी में उबाल आने के बाद इसे चार से पाँच मिनट और कुक करेंगे। तो एक बार आलू चेक कर लेते हैं कुक हुए या नहीं। तो अभी आलू कुक नहीं हुआ है, इसको ढक के पाँच छः मिनट और कुक कर लेते हैं। ट्रेडिशनली matar ka nimona लोहे की कढ़ाई में ही बनाया जाता है। बनने के बाद nimona को तुरंत दूसरे बर्तन में ट्रांसफ़र कर लेते हैं, नहीं तो लोहे की कढ़ाई की वजह से nimona काला पड़ जाएगा। आलू को मैंने चेक किया, आलू पक गए हैं तो गैस का फ्लेम मैंने बंद कर दिया और nimona को तुरंत दूसरे बर्तन में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। nimona को मैंने गर्मा गर्म चावल के साथ सर्व किया है।